असम के करीमगंज में भाजपा उम्मीदवार की कार से ईवीएम मिली है। सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल हो रहा है, जिसमें भाजपा उम्मीदवार की कार में कथित रूप से ईवीएम मशीनें देखी जा रही हैं। आपको बता दें कि जिस गाड़ी में ईवीएम मिली है, वह कार पाथरकांडी से भाजपा उम्मीदवार कृष्णेंदु पाल की बताई जा रही है। इस मामले में चुनाव आयोग ने वहां के जिला निर्वाचन अधिकारी से रिपोर्ट भी मांगी है। यहाँ ये भी बता दें कि ईवीएम लावारिस बोलेरो में मिली थी। गौरतलब है कि गुरुवार को असम में दूसरे चरण का मतदान समाप्त हुआ है। दूसरे चरण में छिहत्तर पॉइंट छियानवे फीसदी वोटिंग हुई है। इसके बाद सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल हो रहा है, जिसमें भाजपा उम्मीदवार की कार में कथित रूप से ईवीएम मशीनें देखी जा रही हैं। दरअसल अतानु भुयन नाम के एक शख्स ने अपने ट्विटर हैंडल पर इस वीडियो को पोस्ट किया है। उन्होंने इस वीडियो के कैप्शन में लिखा, पाथरकांडी से भाजपा उम्मीदवार कृष्णेंदु पाल की कार से ईवीएम मिलने के बाद स्थिति तनावपूर्ण है। वहीं प्रियंका गांधी समेत कांग्रेस के कई नेताओं ने भाजपा पर गंभीर आरोप लगाकर वीडियो की जांच कराने की मांग की है। उन्होंने ट्वीट कर कहा कि हर बार ऐसे वीडियो सामने आते हैं जिनमें निजी गाड़ियों में ईवीएम ले जाते हुए पकड़े जाते हैं। अप्रत्याशित रूप से उनमें कुछ चीजें सामान्य होती हैं। गाड़ियां भाजपा उम्मीदवार या उनके साथियों से जुड़ी होती हैं। वीडियो एक घटना के रूप में सामने आती है और फिर झूठ बताकर खारिज कर दिया जाता है। गुरुवार की रात जब ईवीएम मशीन को एक गाड़ी से पथराकांडी ले जाया जा रहा था, इसी दौरान भीड़ ने उस गाड़ी को रोक दिया, क्योंकि गाड़ी चुनाव आयोग से संबंधित नहीं थी, ये एक निजी गाड़ी थी। बताया तो ये भी जा रहा है कि चुनाव आयोग के अधिकारियों की गाड़ी खराब हो गई थी, जिसके बाद अधिकारियों ने एक निजी गाड़ी कर ईवीएम मशीन को ले गए। वहीं अब पता चला है कि वो गाड़ी भाजपा उम्मीदवार की थी। सूत्रों के मुताबिक ये भी कहा जा रहा है कि ईवीएम ले जा रही गाड़ी पर हमला किया गया। इस मामले में अज्ञात व्यक्तियों पर प्राथमिकी दर्ज की गई है। वहीं सूत्रों की माने तो इस मामले में आगे की जांच की जा रही है। भीड़ के हमले के दौरान ईवीएम के साथ छेड़छाड़ नहीं की गई। वहीं ये भी बताते चले कि असम में वोटिंग के बाद ईवीएम मशीन को भाजपा नेता की कार में ले जाने पर हिंसा भड़क गई। इस मामले में एक जगह भीड़ ने कार पर हमला कर दिया तो और तोड़फोड़ मचा दी। सूत्रों के मुताबिक इस मामले में पुलिस ने अज्ञात लोगों के खिलाफ ईवीएम ले जा रही कार पर हमला करने के आरोप में केस दर्ज किया है। फिलहाल पूरे मामले की जांच की जा रही है। सूत्रों के अनुसार इस हमले के दौरान पोलिंग पार्टी ईवीएम को बचाने में कामयाब रही और उसे कोई नुकसान नहीं पहुंचा। हालांकि इस मुद्दे पर राजनीति भी तेज हो गई है। कांग्रेस नेता प्रियंका गांधी वाड्रा ने ट्वीट कर चुनाव आयोग से निजी कार में ईवीएम ले जाने पर एक्शन लेने की मांग की है। प्रियंका गांधी ने कई ट्वीट कर बीजेपी पर इसे लेकर निशाना साधा है। उन्होंने लिखा है कि हर बार चुनाव के दौरान वीडियो आते हैं जिनमें निजी वाहन ईवीएम ले जाते दिखते हैं। इनमें एक चीज कॉमन होती है कि वे वाहन बीजेपी के उम्मीदवार या फिर उनके सहयोगियों के होते हैं। प्रियंका गांधी ने कहा कि बीजेपी अक्सर अपनी मीडिया मशीनरी का इस्तेमाल करते हुए ऐसे वीडियोस पर सवाल उठाने वाले लोगों को ही हारा हुआ घोषित करने का प्रयास करती है।
प्रियंका गांधी ने यह भी कहा कि सच्चाई यह है कि ऐसे मामले बहुत ज़्यादा देखने को मिलते हैं, लेकिन उनके खिलाफ कोई एक्शन नहीं लिया जाता। इसके साथ ही प्रियंका गांधी ने कहा कि अब देश भर की तमाम राष्ट्रीय पार्टियों को ईवीएम के इस्तेमाल पर सोचना चाहिए। वहीं ये भी बताते चले कि प्राइवेट कार में ईवीएम बरामद होने के बाद असम के करीमगंज में संबंधित बूथ पर चुनाव को रद्द कर दिया गया है। साथ ही चुनाव आयोग ने चार इलेक्शन ऑफिसर को भी सस्पेंड कर दिया है। मामले में चुनाव आयोग ने केस दर्ज करवाया है। साथ ही जिला निर्वाचन अधिकारी से विस्तृत रिपोर्ट तलब की है।
ब्रेकिंग न्यूज रास बसेरा आपके लिए लेकर आए हैं खास मौका, वो भी हरियाणा सरकार की अफोर्डेबल हाउसिंग योजना के साथ, जिसके तहत आपको मिलेगी छह लाख रुपए तक की सुविधाओं के रूप में सब्सिडी, जैसे कि free parking, EDC, IDC free, club charges free और मेंटेनेंस फ्री और कोई हिडन चार्जेस भी नहीं।
तो आज ही बिना देर किए अपने सपनों का घर बुक करें।